मध्य प्रदेश की तर्ज पर Rajasthan में भी सरकार गिराने की खबरों के बीच कैबिनेट मंत्री विश्वेंद्र सिंह ने कहा कि Rajasthan में सरकार को किसी तरह का कोई खतरा नहीं है और न ही राज्यसभा चुनाव में congress पार्टी को किसी तरह का डर है। विश्वेंद्र सिंह ने बताया कि पार्टी के पास पर्याप्त संख्या बल है और congress के दोनों उम्मीदवार विजयी होंगे। A1TV से खास बातचीत में उन्होंने पर्यटन विभाग के अधिकारियों पर तंज कसा। उन्होंने कहा, विभाग में अपार संभावनाएं हैं, लेकिन अधिकारी जिम्मेदारी से कार्य नहीं करते। साथ ही उन्होंने कहा कि पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए नई टूरिज्म पॉलिसी की आवश्यकता है, लेकिन प्रिंसिपल सेक्रेटरी इस पर कार्य नहीं कर रही। वो लॉकडाउन को लेकर उन्होंने ये कहा कि इससे पर्यटन को बड़ा नुकसान हुआ है। आप भी सुनिए A1TV पर विश्वेंद्र सिंह से संवाददाता दिनेश कसाना की खास बातचीत।
देश और प्रदेश में लॉकडाउन के पांचवा चरण अभी चल रहा है। कोरोना काल में रेवेन्यू का बड़ा स्रोत पर्यटन विभाग रहा है, लेकिन कोरोना काल में पर्यटन के क्षेत्र में भी बड़ा नुकसान रेवेन्यू का हुआ है। हमारे साथ हैं पर्यटन मंत्री विश्वेंद्र सिंह जी। सर, एक बड़ा स्रोत प्रदेश में रेवेन्यू का पर्यटन विभाग रहा है, लेकिन अब लॉकडाउन में कितना नुकसान पर्यटन विभाग को हुआ है?
देखिए, नुकसान तो अतुलनीय है। मतलब अभी तक उसका असेसमेंट हम रिपोर्ट्स आ रही हैं, लेकिन पूरे होटल से सबसे लाना, डेटा इकट्ठा करना, उसमें टाइम लगता है, लेकिन अरबों का नुकसान है। जैसा कि आपने खुद कहा कि पर्यटन एक बहुत बड़ा स्रोत है, लेकिन उससे ज़्यादा नुकसान जो आर्थिक नुकसान के अलावा रोजगार का नुकसान हुआ है, कलाकारों का नुकसान हुआ है। कल मुझसे गुलाबो जी जो पद्मश्री हैं, वो कलाकारों को लेके आई मेरे मेरे ऑफिस में, तो मैंने उनसे कि हम भूखे मर रहे हैं, मतलब जो गरीब कलाकार हैं रोज़ कमाते हैं, रोज़ खाते हैं, कठपुतली वाले हैं, घोड़े वाले हैं और लोग हैं, ऐसे गरीब लोगों के लिए मैंने कहा उनसे आर्ट और कल्चर मेरे पास नहीं है, लेकिन आपकी चिट्ठी मैं फॉरवर्ड कर दी मैंने कल्ला जी को। नुकसान बहुत हुआ है, लेकिन अब हमको एक चीज़ ध्यान रखनी है। सबसे बड़ी चीज़ यह है कि अब हमको डोमेस्टिक टूरिज्म पर ध्यान देना है। डोमेस्टिक टूरिज्म यानी कि भारतीय टूरिज्म। उसके लिए मैंने आदित्य ठाकरे जी से बात हुई मेरी, जो वहाँ के मिनिस्टर हैं टूरिज्म के महाराष्ट्र के, फिर मेरी उनका खुद का फ़ोन आया सेंट्रल मिनिस्टर पटेल साहब का, उन्होंने मुझसे आश्वस्त किया कि नहीं हम कुछ ना कुछ एड ज़रूर देंगे। लेकिन बेसिक चीज़ ये है, पहले हमको ये लोगों के दिमाग में लाना है, क्योंकि लोग लॉकडाउन में परेशान हैं, जून की छुट्टियां हैं, बच्चों की छुट्टियां चल रही हैं, लोग निकलना चाहते हैं, लेकिन वो अपनी सुरक्षा भी देखना चाहते हैं। तो सबसे पहली चीज़ तो ये है कि उनकी सुरक्षा अपन दे पाएँ, उनको आश्वस्त कर पाएँ कि उनको सुरक्षित है, वो बहुत एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है। दूसरा, नए सर्किट बनाएं।
डोमेस्टिक सैलानियों के लिए, जिसके लिए नए सर्किट्स के लिए कल मैंने एक और Twitter पे चालू भी किया है, पहले किया था वो अपना साफा वाला, अब किया है मॉन्यूमेंट्स का। अपन को Rajasthan को किस तरीके से सेल करना सेल करना है मार्केट में। मार्केटिंग सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। आप मार्केटिंग सही करेंगे। दूसरा, जैसे मध्यम वर्ग है, मान लीजिए गुजरात, गुजरात में गुजराती आदमी न तो अंग्रेजी समझता है न हिंदी समझता है, तो हम अपना लिटरेचर गुजराती भी अगर प्रिंट करें तो उसको भी अपना मन अपनापन महसूस होगा और वो निश्चित रूप से कहा चलो Rajasthan देख के आते हैं।
सर, कल आपने दो दिन पहले अधिकारियों की बैठक ली और ये कहा कि अधिकारियों ने लॉकडाउन को छुट्टी की तरह लिया है, तो आप अधिकारी कहना नहीं मानते, वजह क्या है? क्या आपके डिपार्टमेंट में किसी और का हस्तक्षेप?
देखिए, मैं तो ये कहना चाहूँगा कुछ अधिकारी ऐसे हैं जो टूरिज्म को एक तरीके का मजाक बना रखा है डिपार्टमेंट को, और ये मजाक इसलिए बना रखा है कि आज की तारीख में आरटीडीसी हमारा सबसे कमजोर पॉइंट है। उसका आरटीडीसी का जवाब अगर देना है विधानसभा में तो वो मुझे देना पड़ेगा, लेकिन आरटीडीसी की चेयरमैन है प्रिंसिपल सेक्रेटरी। आज आरटीडीसी की प्रॉपर्टीज इतनी हैं जिन पर कब्जा हो रहा है, जो लॉक बिल्कुल लॉकडाउन कभी खुली नहीं बहुत सी तो तो आरटीडीसी को जब तक अपन नहीं सुधारेंगे, जब तक टूरिज्म की हालत नहीं सुधरेगी। अब सवा साल होने, डेढ़ साल हो गया, नई टूरिज्म पॉलिसी आनी चाहिए, उसके ऊपर वो फाइनेंस में अटकी हुई है, फाइनेंस डिपार्टमेंट में अटकी हुई है। तो कहने का मेरा तात्पर्य यह है कि अधिकारियों को भी तत्परता लानी चाहिए। लॉकडाउन में बहुत की ड्यूटी लगी थी बाहर, लेकिन जो ड्यूटी पर थे उन्होंने क्या काम किया। अब कल ही मैंने कई बिल्स पे, जो पेंडिंग है पिछले साल के, उनको क्लियर कराया, मैगजीन्स के हैं, एडवर्टाइजमेंट्स के हैं। तो कहने का आ, मतलब है कि इनको लोगों को सुधरना पड़ेगा।
सर, 19 जून को राज्यसभा के चुनाव होने हैं और जब चुनावी सरगर्मियां ज़्यादा तेज हो गई हैं, आज मुख्यमंत्री जी ने भी बैठक बुलाई है। दो दो कैंडिडेट congress और bjp ने उतारे हैं, बहुमत congress के पास है। आपको लगता है कि bjp को जो congress की गुटबाजी है उसका फायदा मिल पाएगा?
देखिए, ऐसा मैं आपको स्पष्ट कर दूं कि congress वोट दिखा दिखाकर देना है, congress पे स्पष्ट बहुमत है, तो चिंता किस बात की है? मुझे तो चिंता जरा भी चिंता नहीं है। आज विधायक दल की बैठक माननीय मुख्यमंत्री जी ने बुलाई है, उसमें हम लोग सब जाएंगे। चिंता किस बात की हो रही है मेरी ये समझ में नहीं आ रहा, और किसको चिंता है ये भी मुझे समझ में नहीं आ रहा।
सचिन पायलट कह रहे हैं कि ये गलतफहमी पैदा की जा रही है, स्पष्ट बहुमत congress के पास है, ऐसा कुछ नहीं है, संख्या बल है।
बिल्कुल सही कह रहे हैं, उस पर गलत क्या करें। एज वर, मैं वरिष्ठ उपाध्यक्ष हूँ, वो अध्यक्ष हैं पीसीसी के, हम अधिकृत रूप से कह रहे हैं कि किसी को कोई दिक्कत है ही नहीं। अब और तो पीसीसी चीफ खुद इस बात को कह सकते हैं और वरिष्ठ उपाध्यक्ष आप आश्वस्त कर रहे हैं, मैं कर रहा हूं आपको, तो स्कोप कहाँ रह जाता है शक का? अब कोई जबरदस्ती शक करे इसका कोई इलाज नहीं। शक और गलतफहमी दो चीजें जिनका किसी पर इलाज नहीं है।
सर, कोरोना काल चल रहा है, मुख्यमंत्री कह रहे हैं कि जैसा मध्य प्रदेश में किया कोरोना काल में संकट के समय में, वैसा ही bjp Rajasthan में करने जा रही है, लेकिन वो इसका डटकर मुकाबला करेंगे, उनकी सरकार गिराने का प्रयास किया जा रहा है।
देखिए, ऐसा है, कैबिनेट में होते हुए इतना मैं आपको कह सकता हूं कि सरकार को कोई खतरा नहीं है। सरकार, मुख्यमंत्री जी जो भी कहें वो, वो उनका प्रोग्रेटिव है, लेकिन मैं आपको आश्वस्त करना चाहता हूं सरकार को कोई खतरा नहीं है, इतना ही कहना चाहता हूं।
तो ये थे पर्यटन मंत्री विश्वेंद्र सिंह, जिनका साफ कहना है कि Rajasthan में लॉकडाउन के चलते पर्यटन को जो नुकसान हुआ है, डोमेस्टिक पर्यटन के जरिए पूरा किया जाएगा। साथ ही पर्यटन अधिकारियों को उन्होंने निर्देशित किया है। राज्यसभा चुनाव को लेकर उन्होंने स्पष्ट कहा है कि congress के पास संख्या बल है, लेकिन गलतफहमी जिस तरह की फैलाई जा रही है उसका कोई इलाज नहीं है। साथ ही congress के जो उम्मीदवार हैं, दोनों उम्मीदवार विजयी होंगे। वीडियो जर्नलिस्ट यश माथुर के साथ दिनेश कसाना, A1TV, Jaipur.